नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जतिन पटेल और आप देख रहे हैं हमारी और आपकी YouTube channel online tricks and offers. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जियो के APN settings के बारे में। हाँ दोस्तों, नए settings आ चुके हैं और ये settings करने के बाद मुझे अच्छी खासी speed मिल रही है। जहाँ पे भी मुझे network की speed कम मिल रही थी वहाँ पे भी मुझे अच्छी खासी speed मिल रही है, जो पहले से दोगुनी हो चुकी है। आपको कम speed मिल रही है, network speed कम आ रही है, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए, एंड तक देखिए, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूँ नई APN settings के बारे में। तो समय नहीं करते, वीडियो स्टार्ट करते हैं।
Everybody sing that shit.
तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के settings में चले जाना है। वहाँ पे आपको मिलेगा network एंड internet का settings, वहाँ पे आपको क्लिक करना होगा, या फिर आप यहाँ पे डायरेक्टली सिम कार्ड network में भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट करूँगा SIM card and mobile network. तो दोस्तों आपको एक बात हमेशा याद रखनी है, आपको हमेशा अपना जियो का सिम पहले सिम कार्ड के स्लॉट में ही रखना है और वहाँ से ही आपको वो internet की settings सारी करनी है। तो यहाँ पे आपको सिम वन को सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको सीधे आ जाना है एक्सेस पॉइंट नेम पे। यहाँ पे आने के बाद आपके पास जो भी settings है उसको आप पहले यहाँ पे डिलीट कर देंगे। तो यहाँ पे मैं सारी settings को डिलीट कर दूँगा और ऑप्शन में जाके थ्री डॉट पर क्लिक करके रीसेट टू डिफ़ॉल्ट करना है। तो ये करने के बाद आपको ओपन करना है जियो फोर जी वाले settings को। तो हमने यहाँ पे ओपन कर लिया है। नेम में आपको लिखना है जियो फोर जी, ओके कर देना है। APN में भी जियो नेट ही रखना है, वहाँ पे भी आपको कुछ नहीं करना है। सीधे आ जाना है आपको पोर्ट के अंदर। तो यहाँ पे आपको एट ज़ीरो एट ज़ीरो लिखना है, ओके कर देना है। सर्वर पे आपको लिखना है W W dot W F Jio five percent four G dot com और ओके कर देना है। आपको सीधे आ जाना है ऑथेंटिकेशन टाइप पे। यहाँ पे आपको पैप सेलेक्ट कर लेना है। APN टाइप पे आपको यहाँ पे सिंपल वही रखना है, default comma S U P L comma S C A P cap, okay कर देना है। APN protocol पे आपको रखना है I P V four slash I P V six. Same आपको रोमिंग प्रोटोकॉल पे भी वही रखना है। सीधे आ जाना आपको यहाँ पे बेरर के अंदर। यहाँ पे आपको सिंपल एल टी सिलेक्ट करना है और ओके कर देना है। ये सारे settings करने के बाद आपको सिंपल settings को सेव कर लेना है। यहाँ पे हम लोग settings को सेव कर लेंगे। फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। रिस्टार्ट करने के बाद मैं आपको यहाँ पे internet की speed यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो सीधे हम लोग यहाँ पे गूगल का पेज ओपन करेंगे। तो हमने यहाँ पे गूगल का पेज ओपन कर लेते हैं और हमारी speed यहाँ पे चेक करेंगे। तो speed टेस्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ओखला पे क्लिक करेंगे।
और यहाँ पे हमें गो बटन पे क्लिक करना होगा। तो हमारी speed यहाँ पे कितनी आ रही है वो हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली चेक करेंगे settings करने के बाद। आप देख सकते हैं यहाँ पे 50 अप जा रही है, 66, 69, 75, 70, 80, 84 एमबीपीएस की speed मुझे यहाँ पे मिल रही है। 90 एमबीपीएस की मुझे यहाँ पे मैक्सिमम speed मुझे यहाँ पे मिल रही है, आप देख सकते हैं। और जो डाउनलोड speed है वो आप देख सकते हैं और अपलोडिंग speed भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मैंने settings किया वही सेम settings आपको भी करना है। ये settings करने के बाद आपको 100% speed मिलेगी। आपको कुछ दिक्कत आती है, परेशानी आती है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, Share कीजिए। नेक्स्ट वीडियो वापस मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।